तो नमस्कारे परिवाड़ी विल्कम बैक टूज चैनल तो आप सभी का स्वागत है अपना इंडिया रिल्बे की एक नए वीडियो में तो पिछले दिनों हमने आपका बताया थे कि असरवा जैपूर असरवा एक्सप्रेस की टेन गती में बढ़ उत्रे की गई है वह दूफ के द्वारा यायत्रियों की सुधाव है तो 1298 12982 12981 मतलब असरवा चैपूर असरवा इसे एक्सप्रेस ट्रेन की गती में 24 अप्रायल 2023 की दिन से बढ़ उत्रे की जारी से गती को पढ़ा दिया जाएगा जिसमें काफी समय की बचत जुए होने वारी लगबग 55 मिनिट से लेकर 100 मिनिट की आसपास आपका समय बच जाएगा इस ट्रेन की गती में बढ़ उत्रे सी असरवा जैपूर सुपर फास्ट एक्सप्रेस और हिम्बत नगर असरवा डेमूश पीच्छे ट्रेन के परचलन समय में भी जो समय है दोस्तों इसके आंसिक परिवरता जोबह किय गया है जिसका विवरेट जोबह बता दिया गया है तो ट्रेन सिंख्या 12982 असरवा जैपूर असरवा जो ट्रेन रहेगी 24 अप्रेल 2023 के दिन से असरवा सबनी निर्धारी समय 18.45 बजे की अस्थान पर ध्यान दोस्तों ध्यान से आप लोग देखिएगा 18.45 की बजाए 19.50 को प्रस्थान करेगी मतलब भाई यहां से ही समय को चेंज जो है कर दिया गया है 18.45 मतलब 6.45 को ट्रेन चलती थी जबकि अब यह ट्रेन साथ पचास को निकलेगी शाम को असरवा से अगले दिन पूर निर्धारी समय 7.35 को जैपूर जो है पहुंच जाएगी इसी तरह ट् 35 को समय था जबकि अब जो है इसको आठ बसकर 45 मिट पर यहां फे रवाना किया जाएगा जैपूर फे और अगले दिन अपनी निर्धारी समय जो कि दूस्तों 8.50 बजे के अस्थान पर पहले जो ट्रेन आती थी 8.50 को पहुंचती थी असरवा जबकि अब यह ट्रेन जो है को पताने की रह गया था और इसके बाद जो ऑफिशल लेटरिस का रिलिश किया हमने आपको सारी इंफॉर्मेशन वीडियो के मादम फिर दे रहे तो वही ट्रेन सेंगा 09402 हिमत नगर सरवा डेमू स्पेशल जो ट्रेन रहेगी 25 अप्रेल से हिमत नगर से अपनी निर्धा को खरी अमरापूर 56 बजे तालोद 7 बचकर चार मिनट पर खेरोल साथ यारा को दुफ्टो रखियाल पहुंचेगी साथ 17 बजे जालिया मट साथ बचकर पचीस मिनट पर नांदूल देहेगाम साथ तैतिस बजे ताबोडा साथ चालिस को मेद्रा साथ च्यालिस को नरोडा साथ पचास बजे ट्रेन जाएगी सरदार ग्राम साथ बावन को सैजपूर तथा आठ बचकर 15 मिनट पर ये ट्रेन जो रहेगी असरवा हो जाएगी तो यहां तो हो गई भाई दो गाड़ी जैपूर असरवा जैपूर हिमत नगर असरवा टेमू अब मैंने आपको दो चीज़तों क्लियर कर जाओ अब बात जैसे कि हमना आपको स्टार्टिंग में बताए थी वीडियो कि तो हिमत नगर और यहां पर डूंगर पूर या उदेपूर इन तेनों के मत्री में एक मुंबई स्पेशल ट्रेंग बंद्रा स्पेशल ट्रेंग की सुर्वात की जा सकती है और यह कैसे शुरू होगी इसको लेकर भी कुछी में आपको क्लियर कर दो कि आने वाले समय में 2-3 गाड़ियों का संचलन जो है इसका विशात किया जाएगा एहमदाबाद से यहा तो दोस्तों हिमत नगर या तो तुछ यहां पर हमारे रूट मतलब उधैपुर तक के लिए इसको लेकर खुछ सांसोंतों के द्वारा जो है यहां पर प्रयाफ किया जा रहा है तो मीच जल्द है कि इन सभी प्रयास्तों जो ह प्रयाव जो है जरूर सरंग लाएगी और यहां पर आपको काड़ी जो है देखने के लिए मिलेगी क्योंकि मुंबाई की काड़ी उतनी जरूरी दोफ्तों जितनी यहां की जनता जो है एहंदाबाद या बाके जगा जो है अपने कार और धंदों के अजय फे जाया करते तो आप लोग इसका ऑफिशल लेटर देखिए क्योंकि बिन ऑफिशल लेटर है कि दुफ तो हर जानकार जो है सही नहीं होती है तो आप लोग इसका ऑफिशल जरूरी फे देखिएगा इसमें जो है सारी इंफॉर्मिशन है तब तक के लिए जैहिन